हमारे पड़ोसी देश श्रीलंका में फ़िलहाल हालात बहुत ख़राब है। लोग दाने दाने के लिए तरस रहे हैं। खाने पीने के सामान में इतनी महंगाई आ चुकी है कि लोग कुछ भी नहीं खरीद पा रहे हैं। वहाँ के इन हालात को अगर हम सिर्फ सोचे भी तो खौफनाक लगता है। पर आखिरकार ऐसा क्या हुआ कि श्रीलंका अभी इन परेशानियों से जूझ रहा है। नमस्कार, मैं हूँ शिवांगी और आप देख रहे हैं एमसूरवा एग्रो का डिजिटल पेज और इस वीडियो में हम उन्हीं कुछ बातों पर बात करने वाले हैं। श्रीलंका बेहद ही खूबसूरत जगह है। यहाँ के नज़ारे लोगों को काफ़ी आकर्षित करती है, जिसको देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। भारत की तरह ही श्रीलंका भी एक डेवलपिंग कंट्री है। इसका मतलब कि वो धीरे धीरे हर साल आगे की तरफ बढ़ रहा था और केवल पंद्रह सालों में ही काफ़ी तरक्की कर लिया था। श्रीलंका अब आज के टाइम पर किसी भी देश को आत्मनिर्भर क्यों होना चाहिए उसका उदाहरण बन चुका है। ज़्यादातर खाने पीने के सामान दूसरे देशों के आयात पर ही निर्भर करता है और विदेशी मुद्रा खत्म हो जाने की वजह से आयात नहीं कर पा रही है। श्रीलंका में चावल की कीमत दो सौ पचास रुपये प्रति किलो पहुंच गई, गेहूं दो सौ रुपये किलो बिक रहा है, चीनी दो सौ पचास रुपये किलो, नारियल तेल की कीमत नौ सौ रुपये नौ सौ रुपये प्रति लीटर और मिल्क पाउडर दो हज़ार रुपये प्रति किलो के हिसाब से बिक रहा है। खाने पीने के सामानों में भाव बढ़ने की वजह से भारत पर भी इसका असर देखने को मिल रहा है। भारत से प्याज का एक्सपोर्ट श्रीलंका में भी किया जाता था और बांग्लादेश, मलेशिया के बाद श्रीलंका में ही प्याज का निर्यात सबसे ज़्यादा होता था, लेकिन अब इसमें भारी गिरावट दर्ज की जा रही है। देश के इस हालात के लिए वहां के लोग सिर्फ और सिर्फ श्रीलंका की राजपक्षे सरकार को जिम्मेदार मान रही है। खासतौर पर से श्रीलंका की सरकार से परिवारवाद को लोग जिम्मेदार मान रहे हैं, क्योंकि श्रीलंका सरकार के पांच बड़े चेहरे राजपक्षे परिवार से ही हैं। पर यहाँ हम राजनीति वाले एंगल को साइड रखते हैं और इकोनॉमिक की दृष्टि से जानते हैं। किसी भी देश की आर्थिक स्थिति उसके देश में होने वाले प्रोडक्शन के साथ साथ आयात और निर्यात पर भी निर्भर करता है। जिस देश का निर्यात बहुत ज़्यादा रहता है वहाँ पर विदेशी मुद्रा का भंडारण ज़्यादा होता है, जिससे पेट्रोल, डीजल और अन्य आवश्यक आवश्यकता की चीज़ें को आयात करती है। चीन, अमेरिका, रूस और यूरोप के कई देशों से एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा किया जाता है, जिस वजह से इन सभी देशों की आर्थिक स्थिति काफ़ी मजबूती से खड़ी है। श्रीलंका की आर्थिक स्थिति टूरिज्म की वजह से काफ़ी अच्छी थी, ज़्यादातर आमदनी वहां से टूरिज्म के द्वारा ही आता था, लेकिन पिछले तीन सालों में ये आंकड़ा लगातार नीचे की तरफ जाता हुआ दिखाई दिया, जिसके बाद से वहां पर महंगाई लगातार बढ़ती रही। इसमें वहां की सरकार की नाकामी की वजह से ही महंगाई बढ़ती रही, पर उसको कंट्रोल करने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाए गए। लोगों का मानना है कि कर्ज के कारण श्रीलंका के ऐसे हालात हुए, पर लोन्स तो कई देश उठाते हैं, पर यहाँ पे उन पैसों का सही तरीके से इस्तेमाल ना होने की वजह से ऐसे हालात बने हैं। विदेशी मुद्रा में कमी होने के बावजूद वहाँ की सरकार लगातार मुफ्त में राशन भी दे रही थी, जबकि उन पैसों से उसे व्यापार कर आर्थिक स्थिति को मजबूत करना चाहिए था। अब ऐसा नहीं है कि श्रीलंका इस हालात से बाहर नहीं आ सकता, ऐसे हालात भारत में भी कई बार बन चुके हैं, पर अच्छी नीतियों की वजह से भारत हर बार आगे की तरफ निकलता हुआ चला आया है।
अगली वीडियो में हम लोग बात करेंगे किस तरीके से भारत ने अपनी आर्थिक तंगी को संभाला था। तब तक के लिए जुड़े रहे हमारे साथ।